यहाँ पे देखिए एक्शन करके है, एक्शन का ब्लैंक यहाँ पे है, राइट। तो ब्लैंक होने के बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ field set, field, field set मैंने एक सेट किया। एक फील्ड का एक ग्रुप हो रहा है, ग्रुपिंग करना पड़ेगा ना, तो फील्ड का एक सेट हो रहा है। तो सेट हम कैसे करेंगे, तो फील्ड का जो साइड सेट होता है हम सेट करेंगे। ये देखिए फील्ड मैंने सेट स्टार्ट एंड किया, ये एक टैग है, इस टैग का क्लोजिंग है यहाँ पे, उसके अंदर मैं दे रहा हूं कि legend, L E G E N D, legend का एक टैग है। क्यों दे रहा हूं, उसका लुक एंड फील क्या होगा क्या नहीं होगा वो मैं दिखा रहा हूं, एक एक part by part break break करके मैं दिखा रहा हूं, तभी आप लोगों को पता चलेगा, समझ में आएगा कि HTML5 में कैसे काम होता है, कैसे यूज करते हैं, ब्राउजर में कैसे रेंडर होता है, सब कुछ मैं दिखा रहा हूं। एक बार ध्यान से एकदम देख लीजिए, देखने के बाद ही, कंप्लीट करने के बाद एक HTML डेवलपर बन जाओगे आप। अगर ये कंप्लीट करके देखिए, स्किप मत करिएगा वीडियो, ठीक है। अगर बेस्ट टेक ट्रिक में सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद एक वीडियो अपलोड हो जाने के बाद आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा, वो नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको मिल जाएगा आपका न्यू वीडियो, ठीक है। तो देखते हैं फॉर्म एक्शन का ये फॉर्म टैग मैं बना रहा हूं, आप देखिए वहां पे देखिए फॉर्म टैग का मैंने स्टार्ट एंड किया, उसके बाद फील्ड सेट स्टार्ट एंड किया, उसके अंदर मैंने क्या लिखा है लीजेंड, लीजेंड करके इसके अंदर मैं लिख रहा हूं कि पर्सनल, पर्सनल डिटेल्स, ठीक है, और कुछ मैंने नहीं लिखा, राइट।
ये फॉर्म टैग है,
तो लीजेंड का मैंने दिया, पर्सनल डिटेल्स करके मैंने लिखा। उसके बाद मैं क्या दे रहा हूं, देखिए लेबल, लेबल मैंने दिया। लेबल देने के बाद क्या किया है, फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम मैंने किया, यहाँ पे लिखा है फर्स्ट नेम, तो फॉर में इसके अंदर मैं जस्ट दे रहा हूं एफ नेम, ओके, लेबल। उसके बाद क्या दे रहा हूं, इनपुट करके टैग। इनपुट एक फील्ड होता है जिस फील्ड के अंदर टेक्स्ट लिखना पड़ता है, यूजर टाइप करेगा, तो इस टैग का नाम क्या है, इनपुट टैग, ठीक है। इस इनपुट टैग के अंदर हमने क्या लिखा है, टाइप टेक्स्ट। टाइप का बहुत सारे फंडा है, बहुत सारे है, जैसे टेक्स्ट है, नंबर है, न्यूमेरिक, अल्फा न्यूमेरिक सब होता है, डेट है, तो वो सब मैं दिखाऊंगा, ठीक है। मैं दिखा रहा हूं, अब देखिए फॉर्म कैसे क्रिएट करना पड़ता है, ठीक है। इनपुट टाइप टेक्स्ट मैं दिया, उसके बाद मैं क्या दे रहा हूं, आईडी करके एक दे रहा हूं। आईडी का क्या दे रहा हूं, आईडी मैं दे रहा हूं एफ नेम, एफ नेम मैंने दिया, एफ नेम दिया और एक नेम दे दिया, उसका भी नाम दिया है एफ नेम। एफ नेम मतलब क्या है, फर्स्ट नेम, फर्स्ट नेम का मैंने दिया है, ओके। तो ये है फर्स्ट नेम का प्रूफ। उसके बाद मैं B R tag, B R tag करके दो दिया है, क्योंकि गैप थोड़ा सा होगा इसीलिए मैं दो बी आर टैग मतलब ब्रेक दिया है, ओके। ये है फर्स्ट नेम का। उसके बाद है लास्ट नेम। लास्ट नेम का जस्ट मैंने एक कॉपी किया, कॉपी करने के बाद, कॉपी करने के बाद यहाँ पे लास्ट नेम लिखा और यहाँ पे मैं फॉर में दे रहा हूँ एल नेम, लास्ट नेम, और यहाँ पे दे रहा हूँ एल नेम और यहाँ पे दे रहा हूँ एल नेम। एक चीज ध्यान से याद रखिएगा कि आईडी जब मैं दे रहा हूं ये आईडी यूनिक होना चाहिए, ये आईडी यूनिक होना चाहिए, नहीं तो ये फॉर्म जब सबमिट होगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा, एरर आएगा, ठीक है। तो ये चीज ध्यान से रखिएगा ठीक से, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। ये है फॉर्म टैग का फील्ड सेट, पर्सनल डिटेल्स, जैसे फर्स्ट नेम का इनपुट दिया है, लास्ट नेम का इनपुट दिया है। उसके बाद मैं दे रहा हूं कि ईमेल आईडी, यूजर का तो ईमेल आईडी होना चाहिए ना, ईमेल आईडी मैं दे रहा हूं, ओके। तो ये मैंने यूजर आईडी का ईमेल आईडी मैंने दिया, ईमेल आईडी ये दिया है, और इसका भी आईडी मैंने दे रहा हूं। देखिए जैसे लिख दीजिए ईमेल आईडी, ईमेल आईडी दे दिया, और इसका टाइप क्या होगा, टेक्स्ट तो नहीं होगा क्योंकि ये तो ईमेल आईडी होना चाहिए ना, नहीं तो प्रॉब्लम होगा, राइट। यहाँ पे टाइप में दे दिया ईमेल, ओके। तो ईमेल ही यहाँ पे टाइप कर, कर सकते हैं, उसके और कुछ नहीं टाइप होगा। अगर एट द रेट ऑफ नहीं रहेगा तो एरर आएगा, ओके। तो इसका एक ईमेल आईडी दे दिया, उसके बाद दिया है, उसके बाद मैं दे रहा हूं फोन नंबर, मोबाइल नंबर, ठीक है। मैं मोबाइल नंबर मैं दे रहा हूं, ठीक है। इसका भी फॉर्म में दे रहा हूं मोबाइल दे दिया।
देने के बाद यहाँ पे जो टाइप है, इस टाइप का मैं चेंज कर रहा हूँ। ये टाइप क्या होगा, नंबर, क्योंकि मोबाइल नंबर अगर मोबाइल नंबर अगर कोई टाइप करेगा वहां पे तो टेक्स्ट तो नहीं होना चाहिए ना, स्पेशल कैरेक्टर भी नहीं होना चाहिए, सिर्फ नंबर ही होना चाहिए। ओके, तो इसका भी मैंने दे दिया है मोबाइल नंबर। उसके बाद मैं दे रहा हूं, देखिए बर्थडे, एक कैलेंडर मैंने दे रहा हूं। देखिए बर्थडे, बर्थडे मैंने दिया, यहाँ पे दिया है बर्थडे दे दिया, और यहाँ पे दे रहा हूं डेट, क्योंकि यहाँ पे डेट ही चूज होगा और कुछ नहीं कर, करना होगा। ठीक है, मैं दे रहा हूं डेट। उसके बाद क्या होगा, एक बटन दे रहा हूं। बटन का क्या होगा, इनपुट करके एक बटन दे रहा हूं, इनपुट टाइप सबमिट, सबमिट दे रहा हूं और वैल्यू, वैल्यू दे रहा हूं सबमिट। सबमिट दिया, देखिए सबमिट दे दिया, field set close, form tag close. Okay, मैंने सेव किया, देख लिया, लीजेंड करके पर्सनल डिटेल्स हेडिंग दिया, उसके बाद दिया है लेवल, इनपुट का दिया है first name, last name, email ID, mobile number, birthday, उसके बाद सबमिट बटन। ठीक है, सेव किया, एक फॉर्म मैंने, फॉर्म मैंने क्रिएट किया। देखिए ब्राउजर में क्या आ रहा, देखिए आ गया, एकदम ध्यान से देखिए इसका डिटेल्स क्या आएगा, क्या आया, सब कुछ देखिए, देख लिया। अगर इस first name, last name, mobile number, देखिए आप यहाँ पे टेक्स्ट, नंबर सब कुछ ऐड कर सकते हो। सपोज फर्स्ट नेम में मैंने दिया है डेविड, लास्ट नेम में दिया है कैरोल दिया, ईमेल आईडी में दिया है David dot Carol at the rate of Gmail dot com. उसके बाद मैंने दिया है मोबाइल नंबर। मोबाइल नंबर में देखिए आप टाइप कीजिए, कुछ टेक्स्ट टाइप नहीं हो रहा है, सिर्फ नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 मैंने दे दिया। उसके बाद दिया है बर्थडे, बर्थडे में दे दिया डेट। डेट देने के बाद क्या आ रहा है, कैलेंडर आ गया।
देखा कैलेंडर आ गया। कैलेंडर में यहाँ पे चूज कर सकते हो कौन सा साल का है, ठीक है। ये साल का मैंने दे दिया, देखिए one eight two zero zero eight, ये बर्थडे का डेट आ गया। ओके, तो बर्थडे का डेट आ गया। डेट आने के बाद देखिए आपका क्या हुआ, एक फॉर्म क्रिएट हो गया। इसका भी वैलिडेशन भी कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो HTML5 के अंदर, ठीक है। तो मैं दिखा रहा हूँ, आगे दिखा रहा हूँ कैसे हो रहा है। एक फॉर्म का मैंने क्रिएट कर दिया है, एक बार देख लीजिए ध्यान से, एकदम सिंपल सा चीज फॉर्म। मैंने कुछ स्क्रिप्ट कुछ लिखा है, कुछ नहीं लिखा है, जस्ट टैग यूज किया और टाइप यूज किया और कुछ नहीं यूज किया, इसके अंदर ही सब कुछ ही है, ठीक है। मैंने यहाँ पे इनपुट लिया है, इनपुट के अंदर जस्ट रिक्वायर्ड करके लिख दीजिए, सेव करिए। सेव करने के बाद देखिए क्या हो, सबमिट किया, देखिए यहाँ पे please fill out this field, मतलब क्या है, इसको आपको एंटर करना पड़ेगा, नहीं तो फॉर्म सबमिट नहीं होगा, राइट। ये है HTML5 का फंडा। HTML5 अगर सीख जाओगे पूरा सब कुछ एकदम सीख जाओगे, एक कंप्लीट HTML developer बन जाओगे। ये वीडियो आप ध्यान से देखिए, मैंने पार्ट बाय पार्ट आप लोगों को ब्रेक ब्रेक करके एक एक कोड टाइप करके मैंने सिखा रहा हूँ। आप देख लीजिए part one, part two, part three, ऐसे करके सब कुछ जितना सारे पार्ट है पूरा एकदम देख लीजिए, तब भी आपको पता चलेगा कि HTML कैसे क्रिएट होता है। HTML create होने के बाद मैंने CSS इसका ऊपर मैंने दिखा होगा लुक एंड फील, नहीं तो यूजर तो अगर नहीं देख, अच्छा नहीं देखना होगा तो वो तो यूजर चला जाएगा, सबमिट तो नहीं कर, करना करेगा ना। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि ठीक से ध्यान से आप लोग देखिए, ठीक है। मैंने इसका वैलिडेशन लगा दिया, क्या लगा दिया, फर्स्ट नेम का वैलिडेशन रिक्वायर्ड, रिक्वायर्ड मतलब देना ही पड़ेगा, या ऐड करना पड़ेगा, नहीं तो इसका काम नहीं होगा, ठीक है। तो इसका भी मैंने रिक्वायर्ड कर दिया, इसका भी मैंने रिक्वायर्ड कर दिया, मतलब सबका फील्ड मैंने वैलिडेशन दे दिया कि देना ही होगा, नहीं तो प्रॉब्लम होगा, ठीक है, एरर आएगा। ओके, तो मैंने सबका दे दिया। देने के बाद मैंने सेव किया। सेव करने के बाद आप देखिए सबमिट कर रहा हूँ, यहाँ पे दिखा रहा है कि फील्ड देना होगा, ठीक है। चलिए मैंने दे दिया डेविड। उसके बाद सबमिट किया, बोल रहा है कि इसका भी देना होगा। क्यों देना होगा, क्योंकि ये इसका भी तो मैंने रिक्वायर्ड कर दिया।
उसका भी मैंने दे दिया है केरल। चलिए तो उसके बाद देखते हैं क्या होगा। ये देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि fill out this field email ID, इसको भी देना पड़ेगा। मैंने दे दिया डेविड, डेविड करके मैंने दे दिया, सबमिट किया। देखिए क्या बोल रहा है, please include an at the rate of in the email address, क्योंकि ईमेल एड्रेस तो इसका सही नहीं है, इसीलिए तो यहाँ पे एरर आ रहा है। इसीलिए बोल रहा है कि ईमेल आईडी ठीक से दे दिए, मैंने एट द रेट ऑफ दिया। उसके बाद क्या देखिए, उसके बाद दिए, दिया इज इनकम्प्लीट, मतलब कंप्लीट नहीं है, वो ब्राउजर ही आपको दे रहा है, ठीक है। ये HTML का ही है, ये HTML5 का ही है, ठीक है। इसको आपको वैलिडेशन कंप्लीट करना पड़ेगा। कैरल डॉट कॉम मैंने दिया, देखिए इसका कंप्लीट हो गया। अगर मैंने डॉट कॉम मैंने नहीं दिया, देखिए क्या हो रहा है, देखिए यहाँ पे जस्ट कैरल दे दिया, उसके बाद बोल रहा है कि हो गया, ठीक है। उसके बाद मैं मोबाइल नंबर दे रहा हूँ one two three four five six seven eight nine zero, ठीक है, मैंने दे दिया। देने के बाद बोल रहा है कि ए फील्ड को आपको भी सबमिट करना पड़ेगा, ठीक है, मैंने दे दिया। ओके, तो देखिए सब कुछ हो गया, अभी और कुछ एरर नहीं दिखाएगा। ये सबमिट हो गया, ब्लैंक हो गया, ठीक है। ये है HTML फॉर्म का क्रिएशन विथ वैलिडेशन। ये पूरा मैंने दिखाया कि कैसे फॉर्म क्रिएट होता है और कैसे वैलिडेशन ऐड होता है, ठीक है। और बहुत सारे वैलिडेशन यूज करना पड़ता है, जैसे होता है कि email ID, mobile number, mobile number 10 से ज़्यादा नहीं होगा, तो क्या करना पड़ेगा, 10 से ज़्यादा अगर नहीं होगा तो हम लोग यहाँ पे ऐड करना होगा कि max length, max length 10, max length मैंने 10 दे दिया, मतलब वो टाइप नहीं करेगा। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 होगा। जब कर रहा हूँ तो करने के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एरर आ जाएगा, यहाँ पे एरर आ, आप देखिए यहाँ पे एरर आएगा, ये देखिए, ये देखिए value must be less than और इक्वल टू 10 हो गया। आप यहाँ पे नहीं जाओगे, यहाँ पे 10 का ही देना पड़ेगा, <clears throat> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 10। देखिए उसके बाद आ गया, ये 10 का होना चाहिए, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ठीक है। ये देखिए इक्वल टू टेन, ये टेन मैंने किया, सॉरी इसका मैक्स लेंथ टेन किया। टेन करने के बाद देखिए ये दिया, ईमेल आईडी दिया। ईमेल आईडी देने के बाद मैं देखिए दिया, उसके बाद देखिए आ गया। अगर यहाँ पे ज़्यादा दे दिया देने के बाद ही यहाँ पे प्रॉब्लम होगा, ठीक है। ये मैक्स लेंथ उसका वैलिडेशन है, वो बाद में दिखाऊंगा। ये फॉर्म का है, ऐसे ये फॉर्म मैंने क्रिएट किया, क्रिएट करके हो गया है सबमिट, ठीक है। ये HTML5 का फंडा है, ओके। तो इसका है फॉर्म का कोड, ठीक है। सेव किया, करने के बाद देखिए उसके बाद क्या आएगा। ये प्रोग्रेस का भी आप कमेंट आउट कर दीजिए। कमेंट आउट करने के बाद आइए, उसके बाद मैं दिखा रहा हूँ figure tag. Figure tag, figure tag क्या होता है, मतलब एक इमेज होता है, इमेज जहाँ पे ऐड होगा उसके नीचे एक कैप्शन रहेगा, ठीक है, उसके बाद होगा फिगर, ठीक है। तो मैं दिखा रहा हूं, आप देखिए। फिगर मैं टैग यूज किया फिगर, ओके। फिगर मैंने स्टार्ट एंड एंड किया। एंड करने के बाद ये देखिए इमेज टैग, इमेज टैग का मैंने स्टार्ट किया, उसके बाद सोर्स एसआरसी मैंने किया। एसआरसी करने के बाद ऑल्ट किया। ऑल्ट मतलब ऑल्टरनेटिव टेक्स्ट, ऑल्टरनेटिव स्टेट के जाएगा अपने टाइटल भी यूज कर सकते हो, टाइटल भी यूज कर सकते हो जो टाइटल होता है, ठीक है। ये मैंने क्लोज किया और इसका कुछ स्टाइल मैंने ऐड किया। ये स्टाइल क्या होता है नहीं होता है, ये CSS का है, जस्ट मैं दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देख लीजिए आप, हंड्रेड परसेंट करके मैंने दिया है। उसके बाद मैं सोर्स का जो फाइल है, इमेज का जो फाइल है, वो इमेज का फाइल कॉपी पाथ किया। कॉपी पाथ करने के बाद यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ। पेस्ट करने के बाद आप देखिए यहाँ पे मैंने सेव किया। ये देखिए इमेज का कहाँ पे ऐड किया, फिगर टैग में ऐड किया। ये देखिए, देखिए आ गया एक इमेज, इतना बड़ा जो आ रहा है। मैंने क्या करूं, यहाँ पे एक सेट कर दे रहा हूं विथ दे रहा हूँ, विड्थ दे रहा हूँ कि 320, हाइट दे रहा हूँ, हाइट, हाइट यहाँ पे लिख रहा हूँ आई थिंक ट्वेल्व थ्री टू एन टी मैंने दिया। देखिए यहाँ पे फिगर का ये जो है, मैंने यहाँ पे जस्ट एक, अच्छा इसके अंदर नहीं है, जस्ट मैं दे रहा हूँ इसके अंदर, ये डीप के अंदर मैं एक डीप लिया, डीप के अंदर मैंने स्टाइल लिया, स्टाइल करने के बाद यहाँ पे विड्थ दे रहा हूँ 320 पिक्सल और हाइट दे रहा हूँ, हाइट दे रहा हूँ 320 पिक्सल दे रहा हूँ। तो इसका एंड कर रहा हूँ यहाँ पे, जस्ट दिखाने के लिए मैंने डीप ऐड किया। ये देखिए किया, करने के बाद देखिए ये छोटा हो गया, आ गया आपका इमेज। फिगर, फिगर के अंदर एक इमेज ऐड किया, ये फिगर का एक टैग है, इस फिगर के अंदर मैंने इमेज ऐड किया। उसके बाद क्या करूँगा, उसके बाद फिगर का एक कैप्शन देना होगा, ये इमेज का क्या है, इमेज का कैप्शन देना पड़ता है। तो इसलिए मैंने क्या किया, फिगर का कैप्शन, तो कैसे टैग, क्या टैग ऐड होगा, फिग कैप्शन, ये लिखिए फिग कैप्शन। देखिए ऑलरेडी आ गया। आने के बाद यहाँ पे मैं दे रहा हूँ कि पिक्चर वन, एक कैप्शन दिया। देखिए मैंने सेव किया, ये देखिए पिक्चर का, पिक्चर का कैप्शन आ गया। ये यहाँ पे क्यों आ रहा है, ये गैप क्यों हो रहा है, क्योंकि इसका मैंने हाइट मैंने ऐड किया है 320, इसीलिए, ठीक है। जब मैं इसका मैं हाइट छोटा करूँगा, जब मैं हाइट छोटा करूँगा तो मैं तब देखिए छोटा हो गया। मैंने यहाँ पे 320 की जगह में मैंने क्या किया, 250 किया, 250 किया। ये देखिए मैंने सेव किया, सेव करने के बाद यहाँ पे रन करिए, देखिए ये इमेज, इमेज के नीचे कैप्शन एकदम बराबर, एकदम जैसे काम होता है इंडस्ट्री में, एकदम पूरा एकदम ए टू जेड मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। आप एक बार देख लीजिए ध्यान से कैसे होता है नहीं होता है, राइट। तो ये है इमेज, इमेज का कैप्शन। क्या टैग यूज किया, figure tag and figure caption, figure and figure caption दोनों मैंने यूज किया है जस्ट, और कुछ नहीं। इमेज के अंदर सोर्स दे दीजिए और टेक्स्ट दे दीजिए। ये ऑल्ट, ऑल्ट क्या यूज होता है, ऑल्ट होता है फॉर सर्च इंजिन ऑप्टिमाइजेशन, यहाँ पे ऑल्ट टैग यूज होता है। और टाइटल, टाइटल यहाँ पे क्या देना होगा, टाइटल यहाँ पे देना होगा कि this is bird, this is bird, ठीक है। मैं सेव किया, सेव करने के बाद देखिए माउस ओवर किया, माउस ओवर किया, ये देखिए दिस इज बर्ड, आपका टाइटल आ गया। जो टाइटल दोगे वो टाइटल आप यहाँ पे शो करेगा। माउस ओवर करिए, माउस ओवर करने के बाद आ जाएगा टाइटल, ठीक है। ये है फिगर विथ कैप्शन, ओके। उसके बाद मैं फिगर कैप्शन ये HTML5 में यूज होता है और HTML4 में यूज होता नहीं यूज होता है, ठीक है। तो उसके बाद मैं दिखा रहा हूँ, देखिए फुटर टैग, फुटर टैग कैसे यूज होता है। फुटर टैग HTML5 में ही होगा, ये टैग पहले से नहीं था। जब HTML5 आया है उसके बाद ये HTML5 के अंदर ही ये सब टैग यूज हो रहा है, ठीक है। फुटर टैग, फुटर टैग में क्या होता है, एक नेम होता है, उसका कॉपीराइट होता है, वो सब फुटर मतलब वेबसाइट के नीचे एक पैनल होता है, वहाँ पे लिखना पड़ता है, ठीक है। तो जस्ट मैं एक फुटर टैग मैंने यूज किया, यहाँ पे फुटर टैग यूज किया। यूज करने के बाद आप देखिए मैंने जस्ट लिखा है T H O R author best tech tricks, best tech tricks author, ठीक है। उसके बाद मैं दे रहा हूं कि पी करने के बाद उसके अंदर एक एंकर टैग दे रहा हूं, एंकर टैग मैं दे रहा हूं। इसका एंकर टैग में क्या होगा, एक H R F, H R F मैं दे रहा हूं। उसके बाद एक ईमेल आईडी रहेगा, एक ईमेल आईडी रहेगा कि mail to dot all the best three sixty five at the rate of Gmail dot com, ठीक है। मैंने ये ईमेल आईडी दिया। ये ईमेल आईडी क्या होगा, ईमेल आईडी लिंक होगा, हाइपर लिंक होगा। ये कैसे होगा हाइपर लिंक, यहाँ पे mail to dot all the best three sixty five at the Gmail dot com, इसका मैं दे रहा हूँ कि M A I L mail to colon, उसके बाद इसका ईमेल आईडी, ठीक है। आप ऐड कर दीजिए। ऐड करने के बाद आप देखिए क्या होगा। सेव किया, ये देखिए फुटर में आ गया इसका, और देखिए ईमेल भी आ गया। जब ईमेल क्लिक करोगे देखिए इसका ईमेल आईडी मांग रहा है कि ईमेल आईडी कहाँ ओपन होगा, क्योंकि इसका लिंकिंग वेबसाइट नहीं है। अगर वेबसाइट रहेगा तो जाएगा कहाँ, जिसका वेबसाइट दे रहा हूँ उसका वेबसाइट में चला जाएगा, बट वहाँ पे नहीं जाएगा। जाएगा ये कहाँ, ये जा रहा है मेल, मेल ढूंढ रहा है, ठीक है। इस मेल के ऊपर ही क्लिकेबल होगा। यह है फुटर का टैग, ठीक है।